साथियों, हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपके बीच एक बार पुनः आ चुका हूं। साथियों, मेरी प्यारी सिस्टर, इस वीडियो में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे। BTSC ANM 10709 को लेकर के यहाँ पर बहुत सारी जानकारी अपडेट बहुत सारे लोगों के द्वारा दिए जा रहे हैं। बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे हैं, वो हमें बता रहे हैं क्या ये बात सच है या क्या ये बात सच नहीं है। उन सारी चीज़ों की यहाँ पर मैं जानकारी क्लियर करने के लिए आया हूँ। दोस्तों, आपको मैं यहाँ से जानकारी दे दूँ कि क्या काउंसलिंग में सच में विलम्ब होगा, क्या अध्यक्ष बदल गया, अगर अध्यक्ष बदल गए जिसके कारण काउंसलिंग में विलंब होगा, और ये अध्यक्ष बदल जाने की जो यहाँ पर एक छोटी सी जो कटिंग जो वहाँ यहाँ पर वायरल किया जा रहा है, क्या ये बात सच है, सच में ये बात सही है कि जो यहाँ पर हमें दिखाए जा रहे हैं, हमको भी व्हाट्सएप पर भेजा गया, क्या वो बात सच है या अफवाह है, उसको देखना है। सभी जानकारी मैं डिटेल्स में इस वीडियो में देने वाला हूँ, क्या सच है क्या झूठ है, कब तक क्या होगा, तो बिल्कुल रूप से आप लोग चैनल पर बने रहे और आपको यहाँ पर हर चीज़ हर एक पॉइंट मैं क्लियर कर रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को और भी आगे करते हैं। साथियों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ से जानकारी दे दूँ कि ये एक जो इस टाइप का जो टाइपिंग कहिए या फिर ये एक कटिंग बोलिए, सब जगह वायरल हो रहे हैं, बहुत सारे लोग दिखा भी रहे हैं। क्या ये बात सच है या झूठ, इसकी मैं क्लियरिटी करूंगा, फिर काउंसलिंग की यहाँ पर थोड़ा सा और क्लियर होगा। दोस्तों, 2/5/2023 आप लोगों का काउंसलिंग का आयोजन होने वाला, लेकिन बीटीएससी का अध्यक्ष को बदल देने के कारण आप लोगों का काउंसलिंग का समय कुछ दिन आगे चला गया। जब तक नया अध्यक्ष की नियुक्ति न हो जाए तब तक कोई तारीख काउंसलिंग का नहीं आएगा। देखिए, यहाँ पर ये कोई लिख कर टाइप करके यहाँ पर इसको वायरल कर रहे हैं कि 2/5/2023 को काउंसलिंग होने वाला है। दोस्तों, कहीं पर भी नहीं लिखा था कि 2/5/2023 को काउंसलिंग होने वाला है, या फिर यहाँ पर बात कर रहे हैं बीटीएससी अध्यक्ष को बदल देने के कारण, तो यहाँ पर मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि बीटीएससी का अध्यक्ष नहीं बदला हुआ है, बिल्कुल रूप से नहीं बदला हुआ है, उसका भी प्रूफ दिखाता हूँ। अब काउंसलिंग क्यों विलंब हो रहा है उस पॉइंट को भी मैं बात करता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूँ कि यहाँ पर लगभग में ये नोटिस बिल्कुल रूप से आप लोग कह सकते हैं कि ये रॉन्ग है, यह कोई टाइप करके इसे इस तरह से लिख करके कोई यहाँ पर आपको दिया जा रहा है और आप लोग उस अफवाह में पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल रूप से ये गलत बात है। अगर अध्यक्ष बदलते हैं या फिर नया बन करके आते हैं तो बिल्कुल रूप से एक ऑफिशियल नोटिस होता है जो कि सामान्य प्रशासन विभाग की वेबसाइट पर या फिर बिहार सरकार की वेबसाइट पर वो अपडेट होती है। इसके साथ ही बीटीएससी का जब अध्यक्ष बदल जाएंगे तो बीटीएससी के वेबसाइट पर से अध्यक्ष का नाम यहाँ से हटा दिए जाएंगे। इतना बात तो कॉमन सेंस की बात है। अब हम आपको दिखाते हैं कि क्या सच में ये बदल गया है कि नहीं। दोस्तों, आपको मैं जानकारी दे दूं कि अगर आप लोग बिहार तकनीकी सेवा आयोग की वेबसाइट पर जाइएगा तो कॉन्टैक्ट अस वाला ऑप्शन में चले जाइएगा। जब कॉन्टैक्ट अस वाला ऑप्शन में जाइएगा तो यहाँ पर आप लोग पूरी जानकारी अपडेट यहाँ से देख सकते हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग पटना के। अभी मैं तुरंत चेक किया हूँ और आपके लिए वीडियो बना करके पूरा क्लियर करने के लिए आया हूँ। यहाँ पर पूरा लिस्ट दिया हुआ है। दोस्तों, यहाँ पर सिंपल बात समझिए, अगर बिहार तकनीकी सेवा आयोग का अध्यक्ष बदल जाते हैं तो क्या उनके वेबसाइट पर उसका नाम रहेगा? कभी नहीं रहेगा। जैसे ही बदलेगा उसका नाम वहाँ से हटा दिए जाते हैं, क्योंकि ये जो अध्यक्ष हैं वो आईएएस पदाधिकारी होते हैं भारतीय प्रशासनिक सेवा के। तो एक आईएएस पदाधिकारी को एक जगह वहाँ पर नहीं रखे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा तो आप लोग देख सकते हैं श्री बाला मुरुगन डी भारतीय प्रशासनिक सेवा के हैं और इन पद अध्यक्ष के हैं। इनका दूरभाषा संख्या ये है और इसका मोबाइल ईमेल आईडी यहाँ पर अपडेट नहीं किए गए हैं। साथ ही इनका सदस्य का नाम देखिएगा तो यहाँ पर देख सकते हो डॉक्टर शिवेंद्र कुमार शाही, आर पी सिंह भारतीय प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त, डॉक्टर सॉरी श्री राकेश मोहन भारतीय प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त। इस तरह से यहाँ पर सारे चीज़ दिए हुए हैं। उप सचिव उप सचिव सारे हैं, उप सचिव के यहाँ पर नंबर भी अपडेट है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ से देख सकते हैं इनका पूरा लिस्ट। साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी अपडेट दिखा देता हूँ कि श्री बाला मुरुगन डी भारतीय प्रशासनिक सेवा के अंतर्गत हैं और ये अध्यक्ष पद पर कब से हैं उसका भी डिटेल्स आप लोग को मैं दिखा देता हूं। आप लोग दोस्तों यहाँ पर आइएगा तो आप लोग देख सकते हो Bihar technical service commission member since 26 अक्टूबर 2021, 26 अक्टूबर 2021 से ही हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिल्कुल रूप से एड्रेस हार्डिंग रोड राजवंशी नगर पटना यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर बात करिएगा तो डिपार्टमेंट ऑफ हेड देख सकते हैं, चेयरमैन श्री बाला मुरुगन डी I S हैं और इनका यहाँ पर आप लोग सारा चीज़ देख लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग को घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बिल्कुल रूप से ऑन फोकस रखिए। और बात करते हैं काउंसलिंग का, तो काउंसलिंग का लिस्ट कभी भी प्रकाशित किया जा सकता है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था, एक एग्जैक्ट डेट बताया था, वो दिन आना था बट छुट्टी रहने के कारण सर नहीं प्रेजेंट थे, इस वजह से यहाँ पर नहीं हो पाया था सिग्नेचर वगैरह, और थोड़ा निरीक्षण अंतिम चरण में था उसको लेकर के। तो इन्हीं दो पॉइंटों के कारण थोड़ा सा उस दिन प्रकाशित नहीं हो सका। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जल्द ही आप लोग को ये टाइम अब फिक्स नहीं है, आज हो कल हो परसों हो तरसों हो, कभी भी कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर है जैसे। लेकिन अब आज नहीं ही होगा, मैं उस दिन भी बोला था कि एक तक छुट्टी है तो एक के बाद ही कुछ होगा। तो अब कल के बाद से थोड़ा सा उम्मीद आप लोग बिल्कुल रूप से रख सकते हैं। चलिए आप लोग को जानकारी समझ में आ गया होगा कि अभी कोई यहाँ पर चेंज नहीं हुए हैं। चलिए इसी तरह की कोई जानकारी अपडेट आएंगे तो मैं बताऊंगा। वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you.